Hello friends, welcome to SYA Academy. इस वीडियो में हम यूरोपियन यूनियन का मैप देखेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट मैप है दोस्तों एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एंड आपको नज़र रखनी चाहिए। ये सब जो नेशंस हैं दोस्तों, ये यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स हैं और शेंजन वीज़ा भी होता है। आप ध्यान रखिएगा, शेंजन और यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स सेम नहीं हैं, ठीक है। तो शेंजन यूरोपियन यूनियन के मेंबर सेम नहीं है। साथ साथ एक और चीज़ याद रखिए, सारे यूरोप के कंट्रीज़ यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स नहीं हैं। ये पॉइंट आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, राइट। लोगों को लगता है यूरोप में है तो यूरोपियन यूनियन का मेंबर होगा। इसका एग्जांपल देख लीजिए, ये रहा स्विट्ज़रलैंड आपका, है ना भाई। स्विट्ज़रलैंड तो यूरोपियन यूनियन के बाहर है। क्यों बाहर है, कैसे बाहर है, इसमें नहीं जाते, ये तो अलग पार्ट्स हैं, है ना, इंटरनेशनल हिस्ट्री के, उसमें हम नहीं जाएंगे। तो ये चीज़ें एक एक स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये आपका यूनाइटेड किंगडम है दोस्तों। यूनाइटेड किंगडम के अंदर चार कंट्री आते हैं, चार कंट्री। वो चार कंट्री कौन से हैं? एक तो इंग्लैंड है, एक नॉर्दर्न आयरलैंड है, दो कौन से हैं और वो कमेंट सेक्शन में बताइए, आपको पता होना चाहिए। नॉर्दर्न आयरलैंड मैंने स्पेशली इसलिए बताया, ये जो एरिया है ना, ये नॉर्दर्न आयरलैंड है, राइट। ये जो एरिया है आपका, ये नॉर्दर्न आयरलैंड है और ये आयरलैंड खुद एक कंट्री है, ठीक है। तो I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। आयरलैंड खुद एक कंट्री है, नॉर्दर्न आयरलैंड जो है वो यूनाइटेड किंगडम के अंदर आता है। इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम सेम नहीं है। कि I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। ये एक चैनल है जो आपको पता होना चाहिए, जिसका नाम मैं अगेन नहीं बता रहा, जिसको पता है कमेंट सेक्शन में बताएं, जो फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम को सेपरेट करता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैनल है ये। एक एक करके चलते हैं। पुर्तगाल, ये दोस्तों वास्को डी गामा यहीं से आए थे। पोर्चुगल, और शायद क्रिस्टियानो रोनाल्डो को तो आप सब जानते ही होंगे, वो यहीं के हैं। स्पेन हो गया, फ्रांस हो गया, ये छोटा सा कंट्री लग्जमबर्ग, लेकिन बहुत बढ़िया कंट्री है, कभी मौका मिले तो जाइएगा। ये बेल्जियम, ये नीदरलैंड्स, राइट, जिसकी कैपिटल एम्स्टर्डम है। आप सब, आप सब लोगों को दोस्तों कैपिटल भी पता होनी चाहिए इन सब कंट्रीज़ की। Germany, Italy, Austria, right, Malta, Greece, Sweden, Finland, ठीक है। ये सब जो कंट्रीज़ हैं ये सब ओल्ड मेंबर्स हैं। ये कौन सा कंट्री है ये आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आपसे पूछता रहूँगा, क्वेश्चंस के आंसर देते रहिए। अब दोस्तों आ जाते हैं बाकी जो नए मेंबर्स हैं, और ये जो नए मेंबर्स हैं इस पे स्पेशली आप नए मेंबर्स क्यों हैं, क्योंकि ये ना यूएसएसआर जब सोवियत यूनियन ब्रेक हुआ उसके बाद ये सारे काफ़ी कंट्रीज़, या उससे पहले ही काफ़ी सारे कंट्रीज़ आज़ाद हुए। मतलब ये सब जो है सोशलिस्ट कंट्रीज़ थे दोस्तों, कम्युनिस्ट कंट्रीज़ थे, ठीक है। वर्ल्ड वॉर टू के बाद स्पेशली ये सब कम्युनिस्ट कंट्रीज़ थे। रशिया की काफ़ी ज़्यादा, USSR rather than Russia, USSR की काफ़ी पावर थी इनके ऊपर। लेकिन यूएसएसआर 1991 में ब्रेक हुआ और काफ़ी कुछ चीज़ें चेंज हुई और यूरोपियन यूनियन में ऐड हो गए। एस्टोनिया, लातविया, लुथेनिया, तीन कंट्रीज़ है, काफ़ी अच्छे कंट्रीज़ है, काफ़ी अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है। और इन तीन कंट्रीज़ को कुछ कहते भी हैं, बी से नाम स्टार्ट होता है क्या, कोई कमेंट सेक्शन में मुझे बताए। ये आपका दोस्तों पोलैंड है, चेक रिपब्लिक, स्लोवाकिया, ठीक है, ये दोनों एक ही कंट्री थे, अलग अलग हो गए। Hungary, Croatia, Slovenia, Romania, Bulgaria, यहाँ पे भी कुछ कुछ कंट्रीज हैं दोस्तों जो यूरोपियन यूनियन के पार्ट नहीं है। फिर साइप्रस, ये सब दोस्तों नेशंस हैं। और याद रखिए यूक्रेन पार्ट नहीं है, ठीक है। यूक्रेन जो इसकी लड़ाई हो रही है, या पता होना चाहिए आपको यूक्रेन के बारे में सब कुछ, है ना। ये आपका दोस्तों मेडिटेरेनियन सी है, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए किस किस कंट्री से क्लियर टच होता है। ये ज्योग्राफी और यूपीएससी टाइप के एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। यूपीएससी का तो फेवरेट स्टूडेंट फेवरेट क्वेश्चन होता था। ये आपका अफ्रीका है, ये एशिया आ गया, ठीक है यहाँ पे। तो दैट्स ऑल, ये यूरोपियन यूनियन है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। uh, ये सब इसकी कंट्रीज़ हैं। शेंजन वीज़ा या शेंजन कंट्रीज़ अलग है, यूरोप भी अलग है यूरोपियन यूनियन से। That's all, thank you.